Hello friends, garden specialist Hindi channel पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ बहुत ही सुंदर गुलदाउदी का एक गार्डन, जिसमें हर तरह की वैरायटी है गुलदाउदी की। ये देखिए कितने बड़े बड़े गुलदाउदी के फ्लावर्स हैं। इनको लाने के लिए, इतना बड़ा फ्लावर बनाने के लिए साइड्स के फ्लावर्स हम काट देते हैं, साइड्स की ब्रांचेस, ताकि सारी एनर्जी एक ही फ्लावर को मिले। और जो ये छोटे बटन गुलदाउदी आपको दिखाई दे रहे हैं, इनके लिए पिंचिंग बहुत ज़रूरी है। प्लांट की दो तीन बार पिंचिंग की जाती है, जब तक बड्स ना आए इसकी पिंचिंग करते रहते हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट फैल जाए और और इतने सारे फिर बड्स आएँ। और सबसे बढ़िया फर्टिलाइज़र मैं आपको बताने वाली हूँ गुलदाउदी के लिए होता है सरसों की खली। उसको आप सरसों की खली के पाउडर को या सरसों की खली को तीन चार दिन पानी में भीगने दें। जब उसमें से स्मेल आने लगे तब उसको टेन टाइम्स पानी में डालकर, मतलब अगर एक एक मग ये है आपके पास सरसों की खली का पानी, तो उसमें आप टेन टाइम्स ज़्यादा पानी डालिए और फिर उसको आप इसमें पौधे में थोड़ा-थोड़ा डालते रहें। हर महीने आप ऐसे करें, हर पंद्रह दिन में करें, तो आपकी गुलदाउदी देखिए कितनी अच्छी है ये गुलदाउदी, और ऐसे ही आपकी गुलदाउदी खिलेगी। सब तरह की वैरायटी लगी हुई है और अलग-अलग वैरायटी की अलग-अलग देखभाल करनी पड़ती है। जैसे ये देखिए कितनी सुंदर वैरायटी है, इसमें काफ़ी सारे फ्लावर्स हैं। वर्मी कंपोस्ट भी डालना होता है और इसमें गोबर की खाद भी डली हुई है। जब मिट्टी बनाते हैं तब हम बहुत अच्छे से खाद डालते हैं। वैसे थोड़े-थोड़े दिन में इसमें सरसों की खली का पानी और वर्मी कंपोस्ट डालते रहना पड़ता है। और बोन मील भी आप डाल सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा होता है कलर के लिए, क्योंकि उसमें बहुत मात्रा में फास्फोरस होता है। तो देखिए कितना सुंदर गार्डन है। इनका गार्डन मैं आपको हर साल दिखाती हूँ और ये बहुत अच्छा होता है। सारी गुलदाउदी इनके पास होती है वैरायटी। जून से ही इसमें मेहनत करनी पड़ती है, जब मानसून आता है तभी इसकी कटिंग लगानी पड़ती है। दो से तीन इंच की कटिंग रेत में लगाई जाती है, जो बिल्कुल नया रेत, फ्रेश रेत होता है, उसमें लगाई जाती है। और उसके बाद जब वह ग्रो हो जाती है तो उसको फिर ट्रांसप्लांट किया जाता है, तब कहीं जाकर ये अब गुलदाउदी के प्लांट्स हमें फ्लावर्स मिलते हैं। और फिर हम ये पेरिनियल प्लांट है, इसको हम सेव कर सकते हैं।
और अगले साल फिर से कटिंग लगाकर जो मदर प्लांट होता है, उसमें कम प्लांट्स कम फ्लावर्स आते हैं, लेकिन जो उसकी कटिंग लगाते हैं, उसमें बहुत अच्छे फ्लावर्स आते हैं, अगर उनकी देखरेख अच्छे से की जाए तो। गुलदाउदी को धूप बहुत अच्छी चाहिए। ये देखिए अलाइसम है, अलाइसम भी बहुत सुंदर फ्लावर है, इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी। पर जो गुलदाउदी है, क्रिसेंथेमम है, यह बहुत धूप मांगता है। जहाँ आपके गार्डन में खूब धूप आती हो सुबह से शाम तक, वहाँ आप इसको लगाइए तो देखिए आपके कितने सुंदर फ्लावर्स खिलेंगे और बहुत ज़्यादा मात्रा में खिलेंगे। बटन गुलदाउदी की हमेशा पिंचिंग करते रहना पड़ता है जब तक बड्स नहीं आती। जब बड्स आ जाएं फिर आप पिंचिंग मत कीजिए, नहीं तो आपके प्लांट पे फ्लावर्स नहीं आएंगे। और ये देखिए अलग-अलग तरह की वैरायटी है। और जो अगर आप सिंगल फ्लावर चाहते हैं तो साइड्स की ब्रांचेस शुरू से ही काटनी पड़ती है, जो बड़ा फ्लावर की वैरायटी होती है उसके लिए। तो हमें अलग-अलग टाइप्स के लिए अलग-अलग तरह की देखभाल करनी पड़ती है। और हमें पत्तों से पहचान हो जाती है कि ये कौन सी वैरायटी है। बड़े पत्ते होते हैं तो एक से तीन मीटर तक की इसकी लेंथ होती है, छोटे वाली भी होती है गुलदाउदी और बड़ी भी। जो बटन गुलदाउदी होती है थोड़ी ड्वार्फ होती है, एक फुट तक ही जाती है। और जो एक लंबे वाली वैरायटी होती है जिसमें आप बड़ा फूल लेना चाहें तो उसके साइड्स में से ब्रांचेस आप निकाल सकते हैं। और जो बटन गुलदाउदी है उसकी आप पिंचिंग करते रहिए जब तक उसमें बड्स नहीं आती हैं। पर जब बड्स आ जाएं फिर आपने पिंचिंग नहीं करनी है, फिर आपने उसमें बोन मील डालना है, सरसों की खली डालनी है ताकि आपको बहुत सुंदर कलर आए आपके फ्लावर्स में। और धूप पूरी इसको दिखानी पड़ती है क्योंकि धूप के बिना गुलदाउदी नहीं खिलती। तो जहाँ आपके गार्डन में धूप हो वहीं आप उसके प्लांट्स रखिए और उसमें ढेरों फूल खिलेंगे। और जो जो फ्लावर्स पेंट होते रहें उनको काटते रहिए ताकि नए नए फ्लावर्स आते रहें और स्पेंट फ्लावर्स पर प्लांट की एनर्जी वेस्ट ना हो। और इसमें रेगुलरली फर्टिलाइज़र डालना होता है। यह एक महीने की बहार होती है गुलदाउदी की, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं इसके प्लांट्स। पूरा साल मुझे इंतज़ार होता है। ये मेरी फ्रेंड का गार्डन है और उनका गार्डन इतना सुंदर है, हर साल लोग आते हैं देखने के लिए। मैंने पिछली बार भी इनके गार्डन की वीडियो डाली थी, आप पुरानी वीडियोस में से देख सकते हैं। और इस साल भी मैंने आपको सारी आपको गुलदाउदी जब खिल गई तो मैंने वीडियो आपके लिए डाली है। जून से, एंड ऑफ जून से इस पर मेहनत की जाती है गुलदाउदी पर, तब कहीं जाकर ये नवंबर दिसंबर में गुलदाउदी इतनी अच्छी मात्रा में खिलती है और इतने अच्छे प्लांट्स इसके बनते हैं।
तो देखिए कितनी सुंदर यह गार्डन है, कितनी सुंदर गुलदाउदी है और सब तरह के कलर्स हैं, सब तरह की वैरायटी है। आप भी अपने गार्डन में ये लगा सकते हैं और बाद में इसके प्लांट्स रख सकते हैं। एक ही गमले में, बड़े गमले में लगा दीजिए सारे प्लांट्स और जब नेक्स्ट ईयर मानसून आए तो आप इसकी कटिंग्स अलग अलग गमलों में लगा सकते हैं या एक जगह कटिंग तैयार कर लीजिए, फिर उसको अलग अलग गमलों में ट्रांसप्लांट कर दीजिए तो आपके पास भी इतने सारे फूल हो सकते हैं। थोड़ी मेहनत, थोड़ी क्या बहुत मेहनत लगती है, पर अगर आपको पसंद है तो आप इसमें मेहनत कर सकते हैं और आपका गार्डन भी भर जाएगा फ्लावर्स से। और बहुत ही सुंदर देखिए वैरायटी है ये वाली। एक तो बटन गुलदाउदी, इसके पीछे देखिए न्यू वैरायटी है और इसके अलग-अलग नाम होते हैं। मैं कभी वीडियो बनाऊंगी तो आपको अलग-अलग इनके नामों के बारे में बताऊंगी। अभी मैंने आपको गार्डन की खूबसूरती दिखाई, बताया कि भाई कैसे कौन-कौन सा फर्टिलाइज़र डालना चाहिए ताकि आप भी अपने गार्डन में ये गुलदाउदी उगा सकें। अगर आप शौक़ रखते हैं तो आप इनको आप हर साल लगा सकते हैं। मदर प्लांट आप रख लीजिए और नेक्स्ट ईयर लगा लीजिए।